नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel all next exam में। तो दोस्तों, कल हमने स्टार्ट किया था chemistry की सीरीज़। हमने किया था हमारा पहला टॉपिक जो जिसका नाम है मैटर। तो आज हम उसको थोड़ा सा आगे एलेबोरेट करेंगे। तो आज हम करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ मैटर की, फिर हम इसमें विधियाँ देखेंगे, पृथक्करण की विधियाँ, सेपरेशन की विधियाँ। वो लास्ट टाइम भी क्वेश्चन आया था उसका, तो वो भी मैं आपको आज की वीडियो में करवाऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग आवर टाइम। तो जैसे कि हमने किए थे मैटर। मैटर क्या था? Anything which है mass and occupy space, कोई भी चीज़ जिसका कुछ मास होता है और कुछ वो जगह घेरती है, यानी कि द्रव्यमान होता है और वो कुछ स्थान घेरती है, उसको हम कह रहे थे मैटर। फिर हमने तीन अवस्थाएं पढ़ी थी उसकी, सॉलिड, लिक्विड और गैस। तो उसकी उसी ही बेसिस के ऊपर हम इनको क्लासीफाई करेंगे तीन, दो, दो कैटेगरीज में। एक को कहते हैं हम सब्सटेंस और एक को कहते हैं मिक्सचर। जो सब्सटेंस होता है वो भी आगे दो, दो टाइप का होता है, एक होता है आपका एलिमेंट और एक होता है आपका कंपाउंड। ओके, फिर आके एलिमेंट, एलिमेंट आपने पीरियोडिक टेबल पढ़ा होगा तो वहाँ पे तीन तरह के एलिमेंट दिखते हैं आपको। एक होते हैं मेटल्स, एक होते हैं आपके नॉन मेटल्स और एक होता है आपके मेटलॉइड्स। ठीक है, इतना तो आप सभी को आता होगा। फिर है था आपका कंपाउंड कौन से होते हैं, या तो ऑर्गेनिक कंपाउंड होगा जिसमें आपका कार्बन, कार्बन होगा और एक इनऑर्गेनिक कंपाउंड होगा। फिर आते हैं आपके मिक्सचर। तो मिक्सचर भी दो तरह के होते हैं, एक होता है आपका होमोजीनस यानी कि सेम तरह के समांगी, और एक होता है आपका विषमांगी यानी कि हिटीरोजीनस। मुझे कोई हिंदी मीडियम वाला तो मुझे बताता रहे कि हिंदी मीडियम में भी तब बताते चले, तो मैं उनको हिंदी मीडियम में भी करवाता रहूँगा साथ साथ में। ओके, तो होमोजीनियस मिक्सचर आके क्या बनाते हैं आपका सॉल्यूशन बनाते हैं, एक बढ़िया सा सॉल्यूशन। आगे होते क्या है ये आगे हम डिटेल में पढ़ने ही वाले हैं इसको आगे। आपकी आज की वीडियो थोड़ी लंबी लंबी होगी, थोड़ा मैं थोड़ा फास्ट करवाऊंगा। आगे आपका हिटीरोजीनस, तो एक होता है कोलाइड्स, मोस्ट इंपॉर्टेंट कोलाइड्स, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कोलाइड्स का। और एक होता है आपका सस्पेंशन। ओके, तो ये हो गया आपके हिटीरोजीनस के दो आगे टाइप्स। तो चलिए अब हम करेंगे स्टार्ट हमारा सब्सटेंस से। तो सब्सटेंस जो है, substance is a pure form of matter that has certain organisation and distinct properties, यानी कि एक निश्चित संगठन होता है उनका और एक विशिष्ट गुण होते हैं उनके, उनको कहते हैं सब्सटेंस। दो तरह के होते हैं, एक होते हैं एलिमेंट और एक होते हैं कंपाउंड। तो सब्सटेंस दो तरह के होंगे आपके, एलिमेंट, कंपाउंड। तो एलिमेंट कौन से होंगे, तत्व कौन कौन से होंगे, यानी जैसे आपका हाइड्रोजन होगा, हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, सोडियम, फिर आपका गोल्ड, सिल्वर, आयरन, एल्यूमिनियम, जो कुछ भी आपके हैं वो हैं आपके एलिमेंट्स। और यौगिक कंपाउंड क्या होते हैं, जैसे जो दो या दो, दो या दो से अधिक एलिमेंट से मिलके बना होता है, जैसे N L, N A C L two, N A C L, फिर C O two, C O, H two O, ये सारे आपके क्या हैं, ये कंपाउंड। ये कंफ्यूजिंग रहता है हमेशा कि कंपाउंड क्या होते हैं और मिक्सचर क्या होता है, तो एक कंफ्यूजन रहता है। तो इनको जो है ध्यान से इसको यहीं पे क्लियर कर लें सारी बातों को।
नेक्स्ट देखेंगे हम एलिमेंट। एम एलिमेंट होते क्या हैं? जैसे कि हमने पीरियोडिक टेबल में हम देखते हैं, हम पढ़ते हैं मेटल्स होते हैं, नॉन मेटल्स होते हैं, मेटलॉइड्स होते हैं, धातु, अधातु और उपधातु। तो एलिमेंट होते क्या हैं? Element is the simplest form of matter which is classified as metal, non metal and metalloids. यानी कि तत्व पदार्थ का सरल, सरलतम रूप होता है, पदार्थ का सिंपलेस्ट फॉर्म होगी आपका तत्व यानी कि एलिमेंट। आगे तीन तरह के होंगे, मेटल, नॉन मेटल और मेटलॉइड, ये मैं आपको बता दिया। नेक्स्ट है आपका, ये तो आपको पता होना चाहिए कि मेटल कौन से आएंगे, धातु हैं gold, silver, iron. Non metal आपका कार्बन, सल्फर, रेड फॉस्फोरस और मेटलॉइड सिलिकॉन, जर्मेनियम, आर्सेनिक वगैरह आपके मेटलॉइड्स आते हैं। देखिए जो नॉन मेटल्स होती हैं उसका एक बहुत ऐसे कुछ छोटे छोटे क्वेश्चन होते हैं कि name the metal which is liquid at room temperature, name the metal which is hardest material, which is name the non metal which is the hardest substance. तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि, कि होता क्या है ये। ओके, तो आपका ऐसी कौन सी ये मेटल है जो जिसको केरोसिन ऑयल में रखा जाता है, क्यों रखा जाता है, तो ये सारी चीज़ें आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। छोटी छोटी चीज़ें हैं लेकिन आपको उनके बारे में पता होना चाहिए। अच्छी चीज़ें सारी है, मतलब इंपॉर्टेंट है सारी है, ठीक है। और मेटलॉइड क्या होते हैं? जिनमें मेटल और नॉन मेटल के दोनों के गुण पाए जाते हैं उनको हम मेटलॉइड्स कहते हैं। हम जब आगे चैप्टर आएगा आपका मेटल एंड नॉन मेटल, उसमें हम इसको डिटेल में करेंगे। ओके, ट्रैक्टर की आवाज़ आ रही होगी आपको शायद, अब थोड़ा सा क्या करें, करना ही पड़ेगा एडजस्ट थोड़ा सा। एलिमेंट आपको पता है कि हमने हमारा जो पीरियोडिक टेबल है, सबसे पहले हम करते थे ये क्वेश्चन जो है लास्ट टाइम आपका टेट में पूछा गया था कि जो आपका दिमित्री मेंडलीव टेबल था, मेंडलीव का टेबल था, मेंडलीव का पीरियोडिक टेबल था, जो आपका मेंडलीव का पीरियोडिक टेबल था वो किसके ऊपर बेस था? तो उसने जो एलिमेंट्स को अरेंज किया था वो किया था एटॉमिक मासेस के बेस पे। ये आपको पता होना चाहिए कि एटॉमिक मास के बेस पे उसने एलिमेंट को क्या किया था, क्लासीफाई किया था। ओके, मैं, मैं थोड़ा सा सीट चेंज कर रहा हूँ यहाँ पे, आपको जब बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, बाहर बैठा हूँ, एक मिनट। चलिए होपफुली अब आपको थोड़ा सा शोर कम आएगा। ओके, और वीडियो को लाइक कर दें यार, थोड़ा सा मोटिवेशन जैसे मिल जाती है, और अपने स्टेटस वगैरह पे लगा दो, ग्रुप्स में शेयर कर दो, ताकि थोड़ा सा हो जाता है मोटिवेशन जैसी मिल जाए ना। चलिए स्टार्ट करते हैं अभी हम, ये तो मैंने बता दिया। तो आपको पता होना चाहिए कि जो मेंडलीव का टेबल था, पीरियोडिक टेबल था, वो किसके ऊपर बेस था? एटॉमिक मासेस के ऊपर बेस था। मतलब उसने किसके अकॉर्डिंग लगाया था? एटॉमिक मासेस के ऊपर जो है इसने लगाया था। लेकिन जो हमारा मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है उसमें हमने जो अपने एलिमेंट्स को अरेंज किया है वो हमने अपने एटॉमिक नंबर के बेसिस के ऊपर किया है, जैसे H hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, फिर क्या बोलते हैं इसको, नियॉन वगैरह ना, हेलीना कर रब से फरियादी, तो ट्रेंड्स होंगे, हम आगे जाके करेंगे याद। लेकिन आपको सिंपली याद रखना है कि हमने इनको अरेंज किया था एटॉमिक नंबर के ऊपर, नंबर के ऊपर बेस्ड। अब एटॉमिक नंबर होता क्या है, ये हम अगले चैप्टर करेंगे, ताकि आपको सारी बातें वहीं आग, आगे चैप्टर में क्लियर कर दूंगा। अभी तो आप बेसिक बेसिक से ऐसा आइडिया लो, बिल्कुल सिंपल जीरो लेवल से मैं करवा रहा हूँ और यहीं से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे बहुत सारे। ओके, इसके अलावा मैं आपको कोई बुक, कोई भी, कोई भी साइंस की बुक उठाना जो भी आपके कॉम्पिटिटिव exam की के लिए होगी, कोई भी बुक उसको पढ़ लेना, क्योंकि इसमें फैक्चुअल क्वेश्चन होते हैं। जैसे जैसे मैंने बताया कि केरोसिन ऑयल में क्यों डालते हैं हम सोडियम और सोडियम वगैरह मेटल को, तो वो छोटे छोटे क्वेश्चन हो गए ना, वो अगर यहाँ पे कवर नहीं होते, वो बुक्स में जब आपने छोटी क्लास में पढ़ा होगा तो वहीं पे आपके कवर होते हैं, और वैसे ही क्वेश्चन आपके टेट वगैरह में पूछे जाते हैं, कोई ज़्यादा हाई लेवल नहीं पूछा जाता है। चलिए कंपाउंड क्या होते हैं, बहुत हुआ भाषण। दो या दो से अधिक रासायनिक तत्वों से निश्चित अनुपात में संयोजन के परिणाम स्वरूप यौगिक का निर्माण होता है, यानी कि compound are formed as a result of combination of two or more chemical elements in certain proportion, ये भी आपको पता होगा। ओके, अब जैसे आपके एलिमेंट आ गए, आपके ऑक्सीजन, हाइड्रोजन ये वगैरह आ गए। अब देखिए हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का हमने क्या बना देते हैं हम, सॉरी एच टू ओ क्या बनाएंगे हम, water, H two O water. तो ये सारे आके कंपाउंड होते हैं, जैसे N, N two, N O two, nitrogen dioxide, C O two carbon dioxide, nitrogen oxide N O. Okay, बाकी ऐसे ऐसे क्वेश्चन होंगे ना आपके कि लैफिंग गैस कौन सी होती है, तो ये सारे जो हैं हम इसको लास्ट में करेंगे, जो भी फिर एम सी क्यू फॉर्म चलेंगे आपके लास्ट में, तो मैं उसको उसमें करवाने की कोशिश करूँगा कि जो ऐसे होते हैं ना छोटे छोटे क्वेश्चन जो यहाँ पे कवर नहीं हो सकते, तो उसको मैं वहाँ करवाऊँगा। ओके, अब आपका हमारा मिक्सचर क्या होता है। अब मिक्सचर जैसा कि नाम होता है कि मिक्सचर, एक दाल भी आती है मिक्सचर, हाँ मिक्सचर जिसमें सभी चीज़ जो है जो है वो मिश्रित रूप से होती हैं, ठीक है। तो a mixture is a physical combination of two or more substance in in the absence of chemical reaction in which there is no change in the basic characteristics of the substance. यानी कि एक बिना कोई इसमें कोई रासायनिक अभिक्रिया नहीं होगी। जैसा कि मैंने मिला दिया आपका पानी के गिलास उसमें मैंने मिट्टी डाल दी, रेत डाल दिया, तो वो रेत उसमें मिलेगा थोड़ा ना, आपको हम उसको डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे कि ये जो है वो रेत है इसमें डाला है। ओके, कोई इसमें रिएक्शन वगैरह नहीं होगी। ओके, और हाँ हम इनको बाद में एज it is मतलब निकाल भी सकते हैं। फिर आपका जैसे मैंने डाल दिया पानी के बाद चीनी डाल दी तो वो तो घुल जाएगी। तो वो एक, एक मैं अपने दो एग्जांपल बताया मैंने आपको, एक में मैंने पानी में रेत डाला और एक में पानी में चीनी डाली, एक घुल जाएगा एक नहीं घुल जा, नहीं घुल पाएगा। उसी के बेसिस के ऊपर हमारा आता है आपका होमोजीनियस मिक्सचर और हेटेरोजीनियस मिक्सचर, समांगी। इसमें यूनिफॉर्म, इसको हम ट्रू सोल्यूशन सोल्यूशन भी कहते हैं, क्योंकि इसमें हमें पता नहीं चलता कि पानी के अंदर क्या मिलाया हुआ है। जैसे कि मैंने पानी का गिलास रखा, एक में मैंने चीनी मिलाई, एक में मैंने आपको नमक मिला दिया, तो आपको, आप उसमें डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाएंगे कि कौन सा पानी, कौन सा किसमें चीनी है और किसमें जो है नमक है, तो उसको कहते हैं हम ट्रू सॉल्यूशन। और होमोजीनियस, होमो मतलब सिम, समांगी, सिमिलर, ओके। और इसमें होगा क्या, सॉल्यूशन बनेगा, क्योंकि बाद में हमारा क्या बनेगा, सॉल्यूशन बनेगा। इसको हम सॉल्यूशन भी कहते हैं होमोजीनियस मिक्सचर को। Solvent which is soluble, solubility of a substance, for example water और सॉल्यूट। हाँ, अब इसमें दो चीज़ आती हैं, एक आता है आपका सॉल्यूट और एक होता है आपका सॉल्वेंट। अब सॉल्वेंट क्या होता है, सॉल्वेंट होगा आपका, ये इसमें बहुत सारे लोगों का कन्फ्यूजन होता है। सॉल्वेंट जिसमें कोई चीज़ हम घोल रहे हैं उसको कहेंगे सॉल्वेंट। इसको याद रखिए, सॉल्वेंट जिसमें हम किसी चीज़ को घोल रहे हैं। सॉल्यूट, सॉल्यूट को ऐसा ऐसा याद रखें, सॉल्यूट मतलब एक्यूट, एक्यूट मतलब छोटा, जो छोटी चीज़ होगी वो किसी चीज़ में घुलेगी, तो सॉल्यूट से याद रखें आप, जो चीज़ घुल रही होगी सॉल्यूट, जो चीज़ घुल रही होगी वो सॉल्यूट, और जो घोल रही होगी वो सॉल्वेंट। सॉल्यूट को याद रखें एक्यूट, एक्यूट मतलब छोटा, तो सॉल्यूट मतलब छोटा, और छोटे को हम किसी बड़ी चीज़ में घोलते हैं। ये आपको थोड़ा सा ऐसे निमोनिक जैसे याद रखें, ओके। और इसको हम किसी मैकेनिकल मेथड के थ्रू हम इनको अलग नहीं कर सक कर सकते पानी और इसके घोल को, जैसे मिट्टी को कर रहे थे फिल्ट्रेशन के थ्रू, इसको नहीं कर सकते। इसको हमें इवेपोरेशन वगैरह बहुत अलग अलग होती है हमारी प्रोसेस होती है, उसके थ्रू हम इसको कर पाएंगे। हेटेरोजीनियस मिक्सचर, जैसे कि एक हम मैंने आपको पढ़ाया होमोजीनियस, अब आया हेटेरोजीनियस। हेटेरो मतलब डिफरेंट तरह के, इसमें कुछ, इसमें हम इसको आगे जाके और डिवाइड करते हैं, एक होता है कोलाइड्स और एक होता है सस्पेंशन। होगा क्या ये हम आगे बताएंगे। तो इसमें होगा क्या, हेटेरोजीनियस, जैसे आपको पानी में मैंने डाल दिया रेत, रेत बालू, तो वो मिलेगा थोड़ी ना, तो हम उसमें कर सकते हैं कि भाई ये अलग अलग चीज़ें दो, तो हेटेरोजीनियस मिक्सचर बना। पानी के ऊपर मैंने ऑयल डाल दिया तो ऑयल अलग अलग से लेयर बना लेगा अपनी, और पानी जो है अपने अलग से लेयर बना देगा। अच्छा मुझे बताइए कि पानी के ऊपर, पानी के ऊपर ऑयल तैरता है कि तेल के ऊपर पानी तैरता है, ये मुझे बताना कमेंट बॉक्स में, और क्यों तैरता है रीज़न भी बताना। अब हमने बताया आपको कि हेटेरोजीनियस मिक्सचर दो तरह के होंगे, एक होता है कोलाइड्स और एक होता है सस्पेंशन। तो कोलाइड्स क्या रहेंगे, कोलाइड्स रहेंगे आपके फोम हो गया, शेविंग फोम वगैरह, emulsion, sol, aerosol, gel, gel लगाते होंगे बारह बोलों में, तो वो हो गया जेल, वो सारे कोलाइड्स में आते हैं। और आपका सस्पेंशन क्या रहेगा, suspension presence of a large particle, a mixture of a sand and water, ये होगा आपका सस्पेंशन। अब होगा क्या, आगे आगे टेबल आएगा आपको, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इससे पहले ये क्वेश्चन, यहाँ से क्वेश्चन डेफिनेटली बनता है कि वहाँ क्वेश्चन आएगा कि ट्रू ट्रू सॉल्यूशन क्या रहता है। तो ट्रू सॉल्यूशन क्या रहेगा, यानी कि ये ट्रू सॉल्यूशन जैसे मैंने आपको बताया कि homogeneous mixture is the true solution, तो उसमें जो पार्टिकल्स का साइज रहेगा वो ten raise to power seven centimetre से कम रहेगा, इंपॉर्टेंट। फिर आता है आपका सस्पेंशन, इसमें पार्टिकल का size ten raise to power five से ज़्यादा रहेगा, और जो ten raise to power seven और ten raise to power five centimetre के बीच में आएंगे उनको हम कहेंगे कोलाइड्स।
समझ गए? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखें कि कोलाइड्स का साइज़ का पार्टिकल क्या रहेगा। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। सॉल्यूट का पता मैंने आपको बता दिया, सॉल्वेंट क्या होता है वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अगर किसी को कोई भी किसी भी तरह का डाउट हो तो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर छोड़े, कोई ना कोई इसका आंसर दे देगा या फिर मैं ही दे दूँगा आंसर। ओके, चलिए नेक्स्ट, हेटेरोजीनियस मिक्सचर क्या रहता है। अब हेटेरोजीनियस मिक्सचर मैंने आपको बताया है कि इसमें एक कोलाइड बनता है, एक सस्पेंशन बनता है। तो कोलाइड कौन कौन से होते हैं? अब कोलाइड का भी अलग से फंडा रहता है, मतलब अगर हमने पानी के अंदर पानी मिलाया तो वो अलग तरह की कोलाइड कोलाइड बनेगी, हमने पानी के अंदर मिलाया कोई सॉलिड मिलाया तो वो अलग से कोलाइड बनेगी, सॉलिड सॉलिड के अंदर हमने कोई और पानी कोई हमने सॉल्यूशन मिलाया यानी कि लिक्विड मिलाया तो वो कुछ और तरह की कोलाइड बनेगी। तो वो हम इसको पढ़ेंगे बहुत अच्छे से, क्योंकि बहुत अच्छा टॉपिक लगता था मेरे को ये, प्लस वन प्लस टू का टॉपिक है ये। तो अब इसको दो चीज़ें हमने इसमें याद रखनी है, एक है आपका मीडियम और एक है फेज़। मीडियम यानी कि इसको आप सिंपल याद रखें, ऐसे जैसे सॉल्वेंट होता है, सॉल्वेंट मतलब जिसमें हम चीज़ कोई घोल रहे होते हैं, तो डिस्पर्सन मीडियम भी यानी कि वो ज़्यादा मात्रा में होगा, यानी कि ज़्यादा मात्रा में, यानी कि उसके अंदर कोई छोटी चीज़ और इसमें प्रेजेंट आ सकती है। जैसे हमने सॉल्यूशन में हमने पढ़ा था कि सॉल्वेंट में क्या रहेगा, जैसे आपका सॉल्वेंट है तो सॉल्वेंट में क्या रहेगा आपका सॉल्यूट आके डिजोल्व होगा, वहीं डिस्पर्सन मीडियम में आके डिस्पर्स्ड फे का फेज आके इसमें जो है वो ऐड होगा। ओके, तो फर्स्ट करेंगे सोल, पहले पहले को कहते हैं सोल ही कहते हैं। इसमें लिक्विड के हमने हम लिक्विड के हमने अंदर हमने सॉलिड को मिलाया है, जैसे कि आपकी जेलीज वगैरह होगी, लिक्विड के अंदर हमने सॉलिड को मिलाया है, याद रखें। जैसे लिक्विड के अंदर सॉलिड, जैसे पेंट्स हो गया, जेलीज होगी, डाइज होगी, जेल्स हो गया। ये क्वेश्चन पूछते हैं भाई, इसको थोड़ा सा ध्यान रखें कि जेली जो है किस तरह का, आ, इसमें डिस्पर्स्ड फेस क्या है, डिस्पर्सन मीडियम क्या है, इसमें क्वेश्चन जो है वो डायरेक्ट डायरेक्टली पूछे जाते हैं। ओके, फिर नेक्स्ट आएगा आपका लिक्विड के अंदर लिक्विड, इसको ये बनता है इमल्सन। लिक्विड के अंदर लिक्विड मिलाएंगे तो इसको बनता है इमल्सन। जैसे आपका इसमें मिल्क आपको याद रखना है। अब मिल्क, मिल्क क्या रहेगा, एक, एक तो उसमें वाटर और एक उसमें होगा कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट वगैरह उसमें रहते हैं, तो उसके अंदर डिज़ोल्व फॉर्म में रहेंगे। पानी पानी के अंदर आपका फैट भी होगा, लिक्विड भी होगा, वो डिज़ोल्व रहते हैं। तो ये सारे क्या होंगे, लिक्विड के अंदर लिक्विड, तो ये बनता है आपका इमल्सन। फिर आपका फोम, आपने शेविंग फोम वगैरह देखी होगी, तो उसमें हम लिक्विड के अंदर गैस मिला देते हैं। ओके, बियर फ्रोथ वगैरह जो भी आएगा आपका, लिक्विड के अंदर आपकी गैस मिला देंगे। फिर आपका सॉलिड के अंदर सॉलिड, तो अलॉय बन जाता है, अलॉय आपको पता ही है, स्टेनलेस स्टील वगैरह अलॉय। फिर आपका सॉलिड के अंदर अगर हमने लिक्विड को मिला दिया, सॉलिड के अंदर लिक्विड को मिला दिया तो बनते जैसे फॉर एग्जांपल बटर हो गया, चीज़ वगैरह हो गया, तो ये आएगा आपका, इसको कहते हैं सॉलिड इमल्सन। फिर सॉलिड फोम, अगर सॉलिड के अंदर हमने गैस को मिला दिया, परमाइस, मार्शमेलो वगैरह, तो ये बन जाता है सॉलिड फॉर्म। सॉलिड एरोसोल, अगर हमने लाइट चलेगी। अगर हमने गैस के अंदर किसी सॉलिड को मिलाया तो ये बन जाता है आपका एरोसोल। गैस के अंदर किसी सॉलिड को, जैसे आपका स्मोक पार्टिकल्स होते हैं, डस्ट वगैरह होगी, तो गैस के अंदर सॉलिड पार्टिकल रहेंगे तो उसको हम कहेंगे सॉलिड एरोसोल। और हमने गैस के अंदर अगर लिक्विड मिला दिया, जैसे फॉग हो गया, मिस्ट हो गया, यानी कि मॉइस्चर वाली एयर होती है कई बार, तो उसको हम कहेंगे, क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे लिक्विड एरोसोल। थोड़ा सा अगर थोड़ा सा ऐसा ना हो कि थोड़ा सा आपको टफ, आपके लिए टफ हो जाए थोड़ा सा। चलिए नेक्स्ट देखेंगे हम इसमें क्रिस्टलाइजेशन। इसको यहाँ रखता हूँ मैं अपने फ़ोटो को, नहीं साइड में ठीक है। अच्छा क्रिस्टलाइजेशन इसमें हम करेंगे, अब इनको जो कोलाइड है, कोई भी हमने सॉल्यूशन बनाया, मिक्सचर बनाया, उसको पृथक्करण की विधि है, यानी कि separating mixture, method for separating the mixtures. तो उसमें क्रिस्टलाइजेशन होता है, डिस्टिलेशन होता है, वर्गीकरण, वर्गीलेखन होता है, क्रोमेटोग्राफी, वाष्पीकरण, इवेपोरेशन, सब्लिमेशन, ऊर्ध्वपातन, फिर निस्तारण यानी कि सेडिमेंटेशन, फिर फिल्ट्रेशन, निस्यंदन, फिर सेंट्रीफ्यूगेशन यानी कि आपका अपकेंद्रीकरण। तो एक वन बाय वन को हम एक एक करके देखेंगे। क्रिस्टलाइजेशन, जैसे कि आपने क्रिस्टल बनते हुए देखेंगे, देखे होंगे आपने अगर लैब में आपने काम किया होगा। इसमें हम क्या करते हैं, मतलब दो तीन प्रोसेस करते हैं, कुछ कुछ में ऐड करेंगे, ये वो सो करेंगे, तो वो किसी और के साथ अपना, जैसे ये देखिए ये क्रिस्टल बनते हैं। अगर आपने प्लस टू में वो बनाया होगा, पोटाश अलम बनाई होगी, फटकरी जिसको शेविंग के बाद लगाते हैं, तो बहुत सारे ये प्लस टू में प्रैक्टिकल भी है, बहुत लोगों ने किया होता है। तो ये सारा क्रिस्टलाइजेशन में आता है, क्योंकि लास्ट में बनते हैं क्रिस्टल। और बहुत सारे आपने प्रैक्टिकल किए होंगे आपके, आपके ग्रेजुएशन में, पोस्ट ग्रेजुएशन में, और जिसमें फिल्ट्रेशन के थ्रू आपका, सॉरी क्रिस्टलाइजेशन के थ्रू फिर एक बार क्रिस्टल बन जाते हैं, उसके बाद हमको हम उनको फिल्टर कर लेते हैं। नेक्स्ट है आपका डिस्टिलेशन। अब बनती है इसमें दारू, देसी शराब बनती है भाई। और ये हमने, ये हमने किया भी है, जो आपके लैब्स में डिस्टिल्ड वाटर होता है, आप देखा आपने, आपको पता होगा क्योंकि जो आपका टैप वाटर होता है वो प्योर वाटर नहीं होता है, तो हम उसको क्या कहते हैं, करते हैं इवेपोरेट करते हैं, मतलब पानी इसमें भर दिया, नीचे से बर्नर ऑन कर देते हैं, अब तो इलेक्ट्रिक स्पार्क चलते हैं, फिर वो पानी गर्म होता है, उसका बनता है भाप, भाप बनता है, फिर हम उस भाप को यहाँ पे कलेक्ट करते रहते हैं। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे ये, क्योंकि ये पाइप लंबी होती है, यहाँ पे, यहाँ पे पानी, यहाँ के पानी की सप्लाई होती है यहाँ पे, तो जैसे पानी की यहाँ पे सप्लाई होगी तो ये पानी जो, ये जो आपका भाप होता है यहाँ पे ठंडा हो जाता है, यहाँ पे कंडेंस्ड होता रहता है। अब कंडेंस्ड होता है तो ये भाप जाके जाके पानी के ड्रॉप वाइज वो जो है यहाँ पे गिरता रहता है, ये आपको पता होगा, ठीक है, गिरता आपने यहाँ पे गिरता रहेगा, तो ये होगी डिस्टिलेशन की प्रोसेस। जैसे आपके अल्कोहल बनता है, सोप बनता है, तो ये सारी चीज़ें डिस्टिलेशन के, डिस्टिलेशन के थ्रू बनती है, अस, आसवत, आसवन के थ्रू बनती हैं। चलिए नेक्स्ट देखेंगे हम क्रोमेटोग्राफी। अब इसमें क्या होगा कि ये अपने हमने किया था थिन प्ले, जो ग्लास लैब, ग्लास क्या बोलते हैं उसको, ग्लास क्रोमेटिक, पेपर क्रोमेटोग्राफी, इसमें अलग अलग तरह के होती है ना। तो उसमें हो, होता है क्या, क्योंकि हर सॉल्यूट, अब एक हमने सॉल्यूशन डाला, हमने उसको किसी में घोला, अब उस क्या क्या उसमें घोला, हम उसको किस तरह से डिफ्रेंशिएट करते हैं कि हमने इसमें इसमें क्या क्या घोला, तो वो हम इसमें इसके थ्रू जो है इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं। जैसे कि हमने कोई सॉल्यूशन लिया जिसमें तीन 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 या चार तरह का हमारा उसमें हमने कुछ डाला था, सॉल्यूट डाले थे, उसको मिक्स मिक्स किया था। अब हमें पता करना है कि उसमें क्या क्या है, तो हम क्या करेंगे, उसमें जो भी हमने सिलिका जेल लगाया था उसमें ग्लास ग्लास जैसी ग्लास की प्लेट थी, फिर सॉल्यूशन को इसमें डाल दिया था। अब ये अपनी जहाँ पे जहाँ पे ये इसने होना होगा, अब इसमें ये रेड है, पर्पल है, पिंक है, ये आपका ब्लू है। अब ये हैं क्या, अब जैसे कि हमने सॉल्यूशन इसमें डाला, सॉल्यूशन में इसको डिप किया था, तो जहाँ जहाँ तक इसका जो एक करेक्टरिस्टिक्स होता है कि कहाँ तक सॉल्यूशन आपका मतलब कितने डिस्टेंस में जाएगा, उसके बेस के थ्रू हम इसको करते थे कि कितना इसमें क्या आता है, कि रीडिंग क्या है इसमें, ठीक है। इसमें थोड़ा सा मेरे को समझ नहीं आता कि किस तरह से मैं आपको इसको समझाऊँ। जिन्होंने किया होगा उसको तो वन एक झटका में इसको आपको समझ आ जाएगा कि इसमें क्या क्या किया है। By this method solute with different absorption capacity are separated, such as the separation of pigment from the natural dyes and dyes. Natural dye को डाई से मतलब जब हम डिफ्रेंशिएट डिफ्रेंशिएट करते हैं तभी इसकी हेल्प लेते हैं हम। फिर नेक्स्ट आपका इवेपोरेशन, ये तो सिंपल है। सॉल्ट सॉल्यूशन लिया तो हमने इसको इवेपोरेट किया, पानी पानी उड़ जाएगा, सॉल्ट आपका रह जाएगा, तो ये आपका बाष्पीकरण है या फिर इवेपोरेशन। और ये क्वेश्चन जो है वो यहाँ से टेट में यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि कौन सी विधि के द्वारा हम इनको अलग कर सकते हैं, जैसे पानी के सॉल्यूशन, चीनी और पानी के सॉल्यूशन को किस तरह से अलग कर सकते हैं, या फिर मैंने आपको बताया कि कोई डाइज वगैरह डाली, पिगमेंट हैं कुछ कोई, अगर उनको डिफ्रेंशिएट करना होगा तो किस तरह से कर सकते हैं, तो वो सारा आपका क्रोमेटोग्राफी के थ्रू। फिर नेक्स्ट है सब्लिमेशन। सब्लिमेशन यानी कि जो सब्लिमेशन आपको पता है, हमने पढ़ा भी था कल कि जैसे आपका मान लीजिए कोई आपका कपूर है जो सॉलिड फॉर्म में सीधा सीधा किस में चला जाता है आपका गैसेस फॉर्म में चला जाता है। तो मान लीजिए अगर हमें कोई कपूर है और उसको डिज़ोल्व किया है किसी डाई के साथ, मतलब उसको सॉलिड फॉर्म में कुछ उसमें डाइज वगैरह हैं, यानी कि कुछ कुछ कलर कुलर है उसमें, तो किस चीज़ का कलर है, तो अगर हम उस, उसको सीधा एनवायरनमेंट में रख देंगे तो कपूर होगा वो वापस अपने आप ही उड़ जाता है, तो बाकी आपके पास जो इसमें चीज़ें इम्प्योरिटीज़ होगी वो वहाँ पे रह जाएंगी। ओके, शुष्क बर्फ़, आप इसमें शुष्क बर्फ़ यानी कि ड्राई आइस, ड्राई आइस हम किसको कहते हैं, सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को कहते हैं। ये क्वेश्चन भी लास्ट टाइम आया था, सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को कहते हैं हम ड्राई आइस।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सेडिमेंटेशन। सेडिमेंटेशन इसके नाम से स्पष्ट है कि in this method there is a separation of substance with different density है। जो अपने घनत्व के हिसाब से वो खुद को क्या कहते हैं, मतलब सेपरेट कर लेते हैं। जैसे पानी के ऊपर ऑयल तैर तैर रहा है यहाँ पे, तो इसमें क्या करेंगे हम, जब पानी के ऊपर पूरी तरह से तेल जो है ऊपर आ जाएगा तो हम इसको क्या करेंगे, निस्तारण कर लेंगे, यानी कि इसको हम निकाल लेंगे बाहर। ओके, तो ये होता है आपका सेडिमेंटेशन या फिर डिस्टिलेशन के थ्रू, अवसादन या एवं निस्तारण की विधि के द्वारा। नेक्स्ट आपका फिल्ट्रेशन। फिल्ट्रेशन आपको पता ही है जी, आपने घर में फ़िल्टर लगा लगाए होंगे तो उसमें अलग अलग चैम्बर बने होते हैं, तो एक में सॉलिड सॉलिड इम्प्योरिटीज़ होंगी ऊपर रह जाएगी, नीचे वाले में थोड़ी और माइन्यूट इम्प्योरिटीज़ रह जाएगी, और जब आपको बिल्कुल प्योर पानी जो आपको मिल जाता है फिल्ट्रेशन के थ्रू। या फिर सिंपल याद रखें कि चाय चाय को जब आप छानते हो तो चाय चाय नीचे रह जाती है और जो पत्ती होती है वो आपकी चाय पौनी में जो है फंसी रह जाती है, चाय छन्नी में वो फंसी रह जाती है। ओके, सेंट्रीफ्यूगेशन, सेंट्रीफ्यूगेशन ये एक तरह का डिवाइस होता है। अब इसमें क्या सेंट्रीफ्यूज जिसको कहते हैं हम, अब इसमें छोटी छोटी क्या लगी होती है, इसमें ट्यूब्स लगी होती हैं। ट्यूब में अपने सॉल्यूशन को डाला, ओके, फिर ये घूमते बहुत तेज़ घूमता है, वन थाउजेंड से लेके चार दस दस हज़ार इसमें रेवोल्यूशन पर मिनट होती हैं, तो बहुत फास्ट घूमता है ये। तो वो अपनी डेंसिटी के अकॉर्डिंग अपने आप को सेटल कर लेते हैं, जो बहुत हल्के होंगे, ओके, जो बहुत हल्के होंगे बिल्कुल नीचे नीचे बैठ जाएंगे। मान लीजिए ये टेस्ट ट्यूब है, तो जो बहुत जब आप इसको इसको घुमा बैठे तो जो बहुत ज़्यादा भारी होंगे वो नीचे बैठ जाएंगे, उससे कम वाले ऊपर इस तरह से आ जाते हैं। तो उसके थ्रू हम इसको मतलब बाकी को छान के जो है निकाल सकते हैं, यानी कि फिर यहाँ मतलब मान लीजिए दो सोल्यूशन है, ऊपर वाला सोल्यूशन अलग दिखने लग, लग जाएगा और नीचे वाला सोल्यूशन अलग दिखने लग जाएगा। तो इसका हम निस्तारण की विधि के द्वारा इसको अलग कर सकते हैं। ओके, जैसे हम क्रीम निकालते हैं मिल्क से, आपने वो देखा होगा जब हम मक्की लस्सी लस्सी को वो कर लस्सी निकालते बनाते हैं दही से, तो उसमें बहुत सारे वो घूमता रहता है घूमता रहता है उसमें ना, वो भी एक तरह का यही यही प्रोसेस है। वो घूमता रहेगा घूमता रहेगा, उसमें से जो इसकी जो क्रीम क्रीम होती है वो बाहर निकल जाती है, बाकी जो आपकी लस्सी होती है वो रह जाती है, मक्खन निकल जाता है। ओके, तो ये थे I think इतना ही होना चाहिए आज आप आज का आप। तो हाँ जी, तो यहाँ पे आपकी वीडियो जो है समाप्त हो रही है और चैप्टर वन भी मैंने आपको करवा दिया। जहाँ पे किसी को समझ नहीं आया होगा मुझे बता दिया करें कि सर इस तरह से समझाइए, मैं थोड़ा फास्ट बोल रहा हूँ तो भी समझा दिया करें कि सर मतलब थोड़ा सा फास्ट बोलें, थोड़ा सा धीरे बोलें, वीडियो लंबी हो रही होगी तो भी बता दिया करें कि सर वीडियो लंबी हो रही है, थोड़ा सा छोटा करें। ओके, जो भी समस्या आ रही है वो बता दें, स्टार्टिंग ही है अभी, ताकि आगे जाके मैं थोड़ा सा आपके लिए जो कर सकूँ। ओके, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो इसी के साथ करते हैं वीडियो को यहाँ पर समाप्त। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।